हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीला और आप देख रहे हैं nature with NEELA Hindi. Friends, बहुत सारे फ्रेंड्स मुझे पूछते हैं कि मैडम एक अच्छा वाला अनार का वैरायटी बताइए जो Garden में भी होगा, खेत में भी हम लोग खेती कर सकेंगे उसके ऊपर। तो आज जो वैरायटी मैं दिखा रही हूँ वो है थाई अनार। हमारा जो इंडियन अनार है, भागुआ, सुपर भागुआ जो भी है वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन अगर थाई वैरायटी में जाएंगे तो थाई अनार बहुत ही अच्छा है अनार का वैरायटी है। दिखने में अच्छा होता है, वेट अच्छा होता है, बीजू भी अंदर नरम होता है और फलन इसका अधिक होता है। ऑल टाइम का एक अनार का वैरायटी है, क्योंकि अनार का जो भी वैरायटी होता है ज़्यादातर ही ऑल टाइम होता है। तो चलिए फ्रेंड, आज इस अनार को हम लोग काटते हैं और आप लोगों को इसका ब्रिक्स जो है वो भी माप पे आप लोगों को रिव्यू दूंगी, क्योंकि हम लोग घर में लगाने जब जाते हैं कोई भी फ्रूट का पौधा तो उसके ऊपर एक जानकारी अगर हम लोगों को मिल जाती है तो हम लोग निश्चिंत होकर उसको लगा सकते हैं। तो चलिए इसको पहले काटते हैं। बहुत ही सुंदर है, मुझे काटने में भी मन नहीं कर रहा है। देखिए ये और भी कुछ दिन रहता पौधे में। ये देखिए कितना सुंदर साइज में है और कलर तो बहुत ही ब्यूटीफुल है। 400 से 450 के अंदर इसका वेट होगा, जितना हाथ में लेके मुझे लग रहा है, तो बहुत ही खूबसूरत। देखिए अभी इसको काटेंगे और इसको जानेंगे कि अंदर कितना अच्छा है। ये देखिए छोटा गुट्टी पकड़ लिया है, यहाँ पे बड़ा हुआ है और फ्लावर भी बहुत सारा है। थाई अनार एक ऐसा अनार है जो लोग थोड़ा सा भी नीला को विश्वास करते हैं, मैं बताना चाहती हूँ बहुत अच्छा एक वैरायटी है। गुच्छे में आता है, ऑल टाइम होता है, कलर भी अच्छा होता है और खाने में भी बहुत अच्छा होता है। आज आप लोगों को भी मैं रिव्यू इसीलिए दे रही हूँ कि ये बहुत अच्छा एक वैरायटी है। तो चलिए पहले इसको काटते हैं। देखिए इसको जब आप लोग घर में काटेंगे तभी ऐसे काटिएगा तो सुविधा होगा। उसमें क्या होता है, दाना जो होता है वो ख़राब नहीं होता है, पूरा के पूरा ही अंदर रह जाता है। और ये मैंने देखा था पहली बार सुजन भैया को, आप लोग जानते ही हैं, बांग्लादेश का जो अनार किंग के नाम से जाने जाते हैं, वो भैया भैया के पास से ही मैंने देखी थी। ये देखिए, वाह, इसका तो अंदर का जो दाना है बहुत ही मोटा है और अच्छा है। देखिए फ्रेंड, मैं आप लोगों को हाथ में लेके भी दिखाती दिखा रही हूँ। कैमरा में कितना बड़ा आ रहा है मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन बहुत बड़ा है। मतलब एक एक दाना आप लोग हाथ में उठा सकते हैं, बड़ा बड़ा साइज़ का। और कलर तो बहुत ही अच्छा है। और जो मुझे लग रहा है अंदर का जो बीज है, जो दाना है, वो बहुत ही भरा हुआ है। मतलब हम लोग बंगाली में बोलते हैं ठाशा है, मतलब बहुत भरपूर मात्रा में है। ये देखिए मैं पहले इसको काट लेती हूँ अच्छी तरह से, उसके बाद इसको पूरा खोल के मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। बहुत अच्छा है। और ये देखिए सुंदर, ये देखिए पूरा ही अंदर दाना जो है पूरा भरा हुआ है, टाइट, पूरा ही टाइट है। और इसका फलन अधिक होता है। मैंने बहुत जगह में देखा है, मेरे घर में तो देखा है, सुजन भैया के टेरेस में देखा है और भी दूसरे जगह में फलन इसका अधिक होता है, गुच्छे में आता है। और देखिए फ्रूट कितना बड़ा साइज़ का है। और ये देखिए ये अगर आ, इसके बाद का जो फ्रूटिंग आएगा मतलब पूरा ही जब सीज़न में आता है तो ये और भी कलरफुल होता है और भी रेड कलर ज़्यादा आता है और मीठापन और ज़्यादा बढ़ता है। अभी इसका मीठापन कितना है मैं आप लोगों को ब्रिक्स में माप के भी दिखाऊंगी और थोड़ा खा के भी बताऊंगी। पहले मैं इसका दाना आप लोगों को पास से दिखाती हूँ। बहुत ही जूसी है, दिखने में ही पता चल रहा है। ये देखिए कितना बड़ा साइज़ का है। अंदर का जो वाइट वाला पोर्शन है बहुत बहुत ही छोटा है और बहुत अच्छा है। चलिए ब्रिक्स में मापते हैं कितना होता है। ये देखिए ब्रिक्स मीटर आ गया है, हम आप लोगों को अभी माप के दिखाते हैं। और थोड़ा दो दाना मैंने भी मुंह में लिया था तो बहुत मीठा है। अगर नीला को थोड़ा सा भी भरोसा करते हैं तो सचमुच में मन से बोलती हूँ, थाई अनार बहुत अच्छा एक वैरायटी है। इससे पहले भी मैं बहुत बार खा चुकी हूँ और खाने में सच में बहुत अच्छा है। चलिए ब्रिक्स देख लेते हैं। ये जो ब्रिक्स है कितना आया है, पंद्रह, पंद्रह से थोड़ा ज़्यादा, पंद्रह ही पकड़ लीजिए। पंद्रह ब्रिक्स है, बहुत ही मीठा है और इसको रखने से और ज़्यादा ब्रिक्स बढ़ता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि तुरंत अगर फ्रूट तोड़ के ब्रिक्स मापा जाता है तो थोड़ा कम आता है। तो सच में ये बहुत ही अच्छा एक वैरायटी है, बहुत मीठा एक वैरायटी है। फ्रेंड्स, मेरी इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद। नमस्कार।